मंच पे उपस्तित सभी मानने वर और मेरे पत्रकार भाईयों और बेनों दूसरी काम्याब मीटिंग हुई है हमारी और आपने देखा होगा ताना शाई के खिलाफ जनता इकठा हो रही है खरगे साब आपने तो हमारे अलेंस का नाम बता लिया लेकिन मैं तो इंडिया भारत जिसके लिए हम लड़ रहे हैं उसी को लेके हम आगे जाएंगे इसलिए तो हम इकटा आए है और आप देखते होंगे पहले सवाल कई लोगों ने मुझे पुछा कि अलग-अलग विचारधारा के लोग है राजनेती में विचारधारा तो अलग होनी चाहिए इसी को तो प्रजातंत्र मानते है लेकिन इसके बावजुद हम एक आए हैं क्योंकि आप लड़ाई सिर्फ हमारी पार्टी के नहीं है कुछ लोगों को ऐसे लग रहा है कि परिवार के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं हाँ देश हमारा परिवार है और इस परिवार के लिए हम लड़ रहे हैं देश ही हमारा परिवार है तो इस परिवार को हमें बच्चा ना है और लड़ाई हमारी एक पार्टी की खिलाफ या एक व्यक्ति की खिलाफ नहीं है लड़ाई हमारी निती की खिलाफ है तानाशाई की खिलाफ है और जैसे एक जमाने में आजादी की लड़ाई हुई थी तो अब आजादी खत्रे में आई है तो इस आजादी के लिए हम सब इखटा आए है और पक्का भरोसा है कि हम काम्याब रहेंगे, हो जाएंगे और देश के जनता के मन में एक डर है कि अब क्या होगा तो हम इतना उनको एक ऐसास दिलाना चाहते हैं जाए हम है जैसे एक वो पिक्चर आए था मैं हूना वैसे हम है ना आप क्यो डरते हो चिंता मत करो एक व्यक्ति या एक पार्टी मतलब देश नहीं हो सकता पुर्य देश की जनता मतलब देश है और देश की जनता अप इंडिया और भारत तक बनकर सामने आएगी अपने देश को हम सुरक्षित रखेंगे और दो मीटिंग हुई है आज की मीटिंग काफी कामयाब रही मैं करगे साब आपको शुको महारी जी सबको धन्यवाद देना चाहता हूं और अगली मीटिंग हम महाराश्ट्र में करेंगे मुंबई में करें सबको धन्यवाद देना चाहता हूं जय ही जय महाराश्ट्र